हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से legal cosmology चैनल पर। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, साथ ही साथ बेल नोटिफिकेशन आइकॉन को ऑल पर सेट कर दे ताकि आने वाली सभी वीडियो आप सबसे पहले देख सकें। अगर आप हमारी इस वीडियो को फेसबुक पर देख रहे हैं तो हमारे यूट्यूब चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और अगर आप इस वीडियो को यूट्यूब पर देख रहे हैं तो हमारे फेसबुक चैनल को ज़रूर से फॉलो करें, क्योंकि इस महीने की पंद्रह तारीख से आने वाले महीने की पंद्रह तारीख तक, मतलब कि एक महीना, हमारे चैनल पर एक Giveaway कॉन्टेस्ट रखा जाएगा, जिसका फर्स्ट प्राइस होगा ओप्पो ए फिफ्टी टू स्मार्टफोन और सेकंड प्राइस होगा Samsung level U wireless Bluetooth headsets. इस कॉन्टेस्ट से रिलेटेड इन्फॉर्मेशन मैं अपनी वीडियो में आपको आगे दूंगा, इसीलिए आप वीडियो को पूरी तरह से देखें, बिल्कुल भी स्किप ना करें। तो आइए शुरू करते हैं अपने इस वीडियो को। तो देखिए, किसी भी केस को जीतने में cross examination जो है एक बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है, फिर चाहे वो क्रिमिनल केस हो या फिर सिविल नेचर का केस हो। और cross examination का एक बहुत ही इंपॉर्टेंट पार्ट होता है contradictions और omissions को प्रूव करना। सबसे पहले जानेंगे contradiction और omission का मीनिंग क्या है। वैसे तो contradiction और omission को किसी भी लॉ में डिफाइन नहीं किया गया है, लेकिन कॉन्ट्रा का मीनिंग होता है कॉन्ट्ररी, मतलब कि विरुद्ध, और डिक्शन ये वर्ड जो है वो डिक्शनरी से आया है, जिसका मतलब होता है शब्द या वर्ड। इन शॉर्ट contradictions का मीनिंग हुआ विरोधी शब्द या विरोधी स्टेटमेंट। तो देखिए, किसी भी witness की टेस्टिमनी जो होती है उसे दो बार रिकॉर्ड किया जाता है, क्रिमिनल केसेस में एक बार इन्वेस्टिगेटिंग ऑफिसर द्वारा और फाइनली सेकेंड टाइम कोर्ट द्वारा witness बॉक्स में। अगर कोई witness आयोग के सामने दिए गए बयान से कुछ हद तक कोर्ट में अलग स्टेटमेंट देता है तो हम इसे contradictions कहते हैं। तो आइए contradictions को हम एक एग्जाम्पल से समझते हैं। फॉर एग्जाम्पल, अगर किसी कोर्ट में मारपीट का मुकदमा चल रहा है और witness ने इन्वेस्टिगेटिंग ऑफिसर के सामने अपनी स्टेटमेंट में कहा है कि अक्यूज़ ने विक्टिम के सिर पर किसी आयरन रॉड से अटैक किया है, और वही witness कोर्ट में कहता है कि अक्यूज़ ने विक्टिम के सर पर किसी वुड स्टिक से या बैम्बू से अटैक किया था, ये एक contradictions माना जाएगा। अब बात करते हैं omission के मीनिंग की। जैसे कि पहले मैंने इस वीडियो में आपको बताया है कि किसी भी witness के स्टेटमेंट को दो बार रिकॉर्ड किया जाता है, तो इन्वेस्टिगेटिंग ऑफिसर के सामने दी गई स्टेटमेंट में कही बातों में से कुछ बातें यदि witness कोर्ट के सामने witness बॉक्स में, मतलब कि examination इन चीफ में बताना भूल जाता है या जानबूझकर नहीं बताता, तो इसे omissions कहते हैं। अब omission के मीनिंग को एक एग्जाम्पल से समझते हैं। जैसे कि पिछले एग्जाम्पल में हमने देखा था कि कोर्ट में अगर कोई मारपीट का मुकदमा चल रहा है, अब उस ही मुकदमे में मान लीजिए witness ने इन्वेस्टिगेटिंग ऑफिसर को अपनी बयानात देते वक्त ये कहा था कि अक्यूज़ ने विक्टिम को अटैक करते वक्त अश्लील भाषा में गालियां दी थी, और witness बॉक्स में वही witness गालियों का किसी भी तरह से जिक्र नहीं करता, तो इसे हम omissions कहेंगे।
क्योंकि witness की यह ड्यूटी थी कि वो कोर्ट को पूरी घटना या वाकया एज it is बताए, लेकिन उस ड्यूटी को witness ने ओमिट कर दिया, इसलिए हम इसे omission कहते हैं। ये तो हुआ थियोरिटिकल नज़रिया जिसके तहत हमने समझ लिया कि contradiction और omission का मीनिंग क्या होता है, लेकिन आगे हम जानेंगे इसे प्रूव कैसे करना होता है, इसे प्रूव करने का तरीका और प्रोसीजर क्या होता है। तो पहले हम जानेंगे contradiction को प्रूव करने की प्रोसीजर क्या है। इसे दो तरीकों से प्रूव किया जा सकता है। हमारे प्रीवियस एग्जाम्पल में witness ने इन्वेस्टिगेटिंग ऑफिसर के सामने स्टेटमेंट देते वक्त कहा था कि अक्यूज़ ने विक्टिम के सर पर आयरन रॉड से अटैक किया था और कोर्ट में witness ने ये कहा कि वार जो है वो वुड स्टिक से किया गया था। अब ऐसे में आपको cross examination में witness को ये सवाल पूछना है कि आपने पुलिस को स्टेटमेंट देते वक्त ये कहा था कि अटैक जो है वो आयरन रॉड से किया गया था, और यदि witness इस चीज़ को एडमिट करते हुए हाँ में जवाब देता है तो आपका contradiction जो है वो प्रूव हो जाएगा। और यदि witness इस चीज़ को डिनाई करते हुए ये कहता है कि मैंने पुलिस के सामने भी वुड स्टिक ही कहा था, तो ऐसे में आपको दूसरे तरीके से प्रूव करना होगा। तो सेकंड कंडीशन में दूसरा तरीका क्या है, आइए जानते हैं। तो दूसरा तरीका ये है कि अगर witness जो है वो contradiction को डिनाई करता है तो आपको लास्ट में cross examination में इन्वेस्टिगेटिंग ऑफिसर से ये सवाल पूछना होगा कि इस witness ने आपको स्टेटमेंट देते समय ये बताया था कि अटैक जो है वो वुड स्टिक से किया गया था। तब इन्वेस्टिगेटिंग ऑफिसर का जवाब ना में ही होगा, क्योंकि खुद ही की लिखी चीज़ों को वो डिनाई नहीं करना चाहेंगे। अब आपको ये सवाल करना है कि क्या आप बता सकते हैं कि ये witness झूठ क्यों बोल रहा है, तब जवाब मिलेगा कि पता नहीं, और इस तरह से contradictions जो है वो प्रूव हो जाएगा। लेकिन वीडियो की शुरुआत में मैंने आपको एक Giveaway कॉन्टेस्ट के बारे में बताया था, तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले इस कॉन्टेस्ट की पूरी डिटेल्स को शॉर्टकट में जान लेते हैं। तो इस Giveaway कॉन्टेस्ट की कुछ कंडीशंस इस तरह से होगी। सबसे पहली बात तो ये कि आपको हमारे चैनल का सब्सक्राइबर होना ज़रूरी है। सेकेंडली, आपको वीडियोस को पूरा वॉच करना है, बिल्कुल भी स्किप नहीं करना। और थर्डली, आपको वीडियोस को लाइक, शेयर और कमेंट करना है और अपने स्क्रीनशॉट्स को डिस्क्रिप्शन में दी गई ईमेल पर भेज देना है। नेक्स्ट मंथ की पंद्रह तारीख को विनर्स के नाम अनाउंस किए जाएंगे। बात करते हैं omissions की। तो omissions क्या होता है ये हमने अपने वीडियो में पहले ही क्लियर कर दिया है। जिस तरीके से contradictions को प्रूव किया जाता है, कुछ उसी तरीके से omissions को भी प्रूव किया जाता है। Witness की टेस्टिमनी में contradictions या omissions होने पर उस witness की क्रेडिबिलिटी कम हो जाती है और जिसका सीधा सा फ़ायदा आपको अपनी केस जीतने में होने वाला है। तो ये थी कुछ legal टिप्स। अगर आपको किसी भी तरह की legal क्वेरी हो तो हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। वीडियो को पूरा देखने के लिए थैंक यू.